हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको ऑटोमेटिक ब्रूडिंग बता रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे मित्रों ने हमारा वीडियो देख के इंक्यूबेटर तो घर पे बना लिया या फिर कहीं से परचेस कर लिया, लेकिन वो उनके इंक्यूबेटर से जब भी चूजे निकल जाते हैं दोस्तों, उनको दिक्कत आती है चूजों की ब्रूडिंग की। बहुत सारे मित्र के पास समय नहीं होता है या फिर समय होने के बाद भी वो प्रॉपरली ब्रूडिंग नहीं कर पाते। इसीलिए दोस्तों ये वीडियो आज बना रहा हूँ ताकि आपका चूजा पूरी तरह से स्वस्थ रहे। अगर आप प्रॉपरली यानी पूरी तरह से सही ब्रूडिंग करते हो तो आपका एक भी चूजा नहीं मरेगा और चूजा पूरी तरह से तंदुरुस्त रहेगा। आज के वीडियो में मैं आपको एक दिन से लेकर 7 दिन तक आपको क्या करना है, टेम्परेचर कितना देना है, ब्रूडिंग कैसी करनी है, ये सभी बातें बताऊंगा। इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखना। अगर कोई नए मित्र पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में दिया हुआ बेल आइकॉन भी दबा दे ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं तो ब्रूडिंग की। जी हाँ दोस्तों, तो चूजों की ब्रूडिंग, फिर आपके पास 10 चूजे हो, 5 चूजे हो या 20 चूजे हो या 100 चूजे हो, उनकी आपको ब्रूडिंग करना ही है। ब्रूडिंग के लिए सबसे पहले तो आपको कोई भी एरिया कवर करना है। जी हाँ दोस्तों, जैसे हमने यहाँ पे लोहे की चादर का इस्तेमाल किया है, आप थर्माकोल के गट्ठे का भी इस्तेमाल कर सकते हो या ऐसी कोई भी चीज जिसको गोल राउंड में आप ले सकते हो ताकि चूजा उसके बाहर ना जा सके, ऐसी आपको व्यवस्था करनी है। आप बड़े वाले बॉक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन अगर बॉक्स ले रहे हो ये वाला, तो इसको आपको बहुत सारे छेद करना है ताकि चूजों को पूरी तरह से ऑक्सीजन मिल सके, अंदर टेम्परेचर ज़्यादा ना हो पाए। हो सके तो ऐसी ओपन पेस वाली ही ब्रूडिंग करना। नीचे का गीला ना हो करके आप चावल का छिलका, जी हाँ दोस्तों, जैसे ये चावल की टू से आप चावल का छिलका, गेहूं का छिलका या फिर लकड़ी का बुरादा भी बिछा सकते हो। उसके बाद में जितना आपने ब्रूडिंग एरिया लिया है और आपके पास जितना बर्ड्स है वो हिसाब से आपको ड्रिंकर फीडर लगाना है दोस्तों। ये देखिए आप, ये फीडर देख रहे हो, वो ड्रिंकर देख रहे हो, ये छोटे से ब्रूडिंग हॉल में अभी फिलहाल 40 चूजा है और 40 चूजों के लिए हमने 2 फीडर और 2 ड्रिंकर लगाए हुए हैं। यानी चूजा कहीं भी जाए तो इजीली पानी पी सके, दाना खा सके, ऐसी आपको व्यवस्था करनी है। ये छोटे छोटे फीडर ड्रिंकर आपको कहीं भी मार्केट में मिल जाते हैं दोस्तों। सबसे महत्वपूर्ण बात होती है दोस्तों टेम्परेचर की। जी हाँ, आप अगर सही टेम्परेचर में चूजों को रखोगे तो ही वो पूरी तरह से स्वस्थ रहेंगे और बढ़ पाएंगे। अगर टेम्परेचर कम होता है तो भी प्रॉब्लम है, ज़्यादा होता है तो भी प्रॉब्लम है। बहुत सारे लोग सिर्फ 100 वाट का लाइट लगा देते हैं, उससे कभी-कभी टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है या फिर टेम्परेचर बन ही नहीं पाता। हमें चूजों को कंटिन्यू 6 दिन तक 33 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस के बीच में टेम्परेचर देना होता है दोस्तों। आधा एक डिग्री इधर उधर हुआ तो भी चलेगा। अगर आप डिजिटल थर्मामीटर का इस्तेमाल करके डिजिटल थर्मामीटर, जी हाँ दोस्तों, ये जो मेरे हाथ में ये डिजिटल थर्मामीटर है, इसमें अभी फ़ारेनहाइट्स में सेट किया है, आप सेल्सियस में भी सेट कर सकते हो। डिजिटल थर्मामीटर का इस्तेमाल करके चूज़ों को टेम्परेचर कितना मिल रहा है ये भी आप चेक करके नॉर्मल ब्रूडिंग भी कर सकते हो लाइट वाली। अगर मान लो आपने सौ सौ के दो लाइट लगाए हुए और टेम्परेचर ज़्यादा हो रहा है तो आप इस स्ट्रक्चर को थोड़ा ऊपर ले लीजिए, लाइट को ऊपर कर दीजिए, टेम्परेचर कम हो जाएगा। और अगर नीचे करोगे तो टेम्परेचर ज़्यादा होगा, अगर टेम्परेचर नहीं बन रहा है तो, तो नीचे ऊपर करके भी आप टेम्परेचर मैनेज कर सकते हो, या फिर आप सीधा सीधा हमारे जैसी, ये पूरी तरह से ऑटोमेटिक ब्रूडिंग है दोस्तों। आप देख सकते हो S T C one thousand temperature controller लगा हुआ है और उस पर ये सौ सौ वाट के दो लाइट लगे हुए हैं और ये वाला तो एलईडी लाइट है दोस्तों उजाले के लिए, क्योंकि क्या होता है टेम्परेचर बढ़ने के बाद जब ये लाइट बंद हो जाते हैं तो उजाले के लिए एक आपको एक्स्ट्रा लाइट जो 24 घंटे शुरू रहेगा वो तो लगाना ही है। इस तरह से आप ऑटोमेटिक ब्रूडिंग भी कर सकते हो। ये जो S T C one thousand controller है दोस्तों, इसमें हमने टेम्परेचर सेट किया है 35 डिग्री सेल्सियस और इसका जो डिफरेंस है दोस्तों वो रखा है दो डिग्री सेल्सियस का, यानी जैसे ही 33 डिग्री सेल्सियस के अंदर टेम्परेचर आता है दोस्तों तो ये लाइट शुरू हो जाते हैं। अभी आप देख सकते हो 34.5 चल रहा है करके लाइट शुरू है। जैसे ही 35 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा लाइट अपने आप बंद हो जाएंगे और जैसे ही 33 के अंदर आता है लाइट अपने आप शुरू हो जाएगी दोस्तों। ये ऑटोमेटिकली ब्रूडिंग हमने यहाँ पे की हुई है S T C one thousand controller का इस्तेमाल करके। आप इस तरह से भी टेम्परेचर मैनेज कर सकते हो। ये टेम्परेचर कंट्रोलर का सेंसर है दोस्तों, यही टेम्परेचर गिनता है और इसे हमने एकदम चूजों के पास रखा हुआ है बॉटम का टेम्परेचर गिनने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पे अगर ये टेम्परेचर सेंसर में लाइट के पास लेके जाओ तो आप देख सकते हो टेम्परेचर बढ़ते जाएगा। जैसे 35 हुआ दोस्तों लाइट पूरी तरह से अपने आप बंद होगी। अभी सिर्फ एलईडी लाइट की ही रोशनी चूजों को मिलेगी। और जैसे ही टेम्परेचर डाउन होगा दोस्तों, अभी तो फिलहाल मैंने सेंसर गर्म किया करके 75 के ऊपर चला गया है। जैसे अब अभी आप देख सकते हो हमने सेंसर थोड़ा ठंडा किया है दोस्तों, 33.3 है। जैसे ही ये 33 के अंदर आ जाएगा दोस्तों लाइट अपने आप शुरू हो जाएगी। आप देख सकते हो 2 पे आ गया, अभी 1 होगा और लाइट अपने आप शुरू हो जाएगी। यह पूरी तरह से ऑटोमेटिक ब्रूडिंग है दोस्तों, इसमें टेम्परेचर के तरफ ध्यान देने की कोई ज़रूरत नहीं। ये देखिए अपने आप लाइट शुरू हो चुकी है। इससे टेम्परेचर के तरफ ध्यान देने की ज़रूरत नहीं होती दोस्तों अगर आप ऑटोमेटिक ब्रूडिंग करते हो, क्योंकि आपको टेम्परेचर सात दिन तक कम से कम देसी चूज़ों को सात दिन तक आपको सही टेम्परेचर में रखना ही है, तो ही वो दाना भी खाएंगे पानी भी पिएंगे दोस्तों। आप देख सकते हो क्योंकि वो उनको सही टेम्परेचर मिल रहा है करके वो अच्छी तरह से खेल रहा है। अगर टेम्परेचर कम होता है तो एक जगह थप्पा लगाते हैं, जी हाँ दोस्तों, एक दूसरे के पास आ जाते हैं और एक दूसरे के गर्मी बनाने के लिए एक दूसरे के ऊपर चढ़ के भी दोस्तों चूजा मर जाता है या फिर दब जाता है, या फिर दोस्तों ज़्यादा टेम्परेचर से डिहाइड्रेशन होने का भी डर होता है, इसलिए सही टेम्परेचर बनाना ज़रूरी है। उसके बाद में आपको ब्रूडिंग के साथ साथ चूजा जब पहले दिन का होता है, जी हाँ दोस्तों, तो तब आपको उसका ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाने के लिए पाँच से छः घंटों के लिए गुड़ का पानी देगा देना होगा। जी हाँ दोस्तों, गुड़ का पानी उसे पिलाने से उसका ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है और योग डिजॉल्व होने में मदद होती है। दूसरा दोस्तों, गुड़ का पानी खत्म होने के बाद कंटिन्यू तीन दिन तक सुबह के पानी में, जी हाँ दोस्तों, सुबह के पानी में कंटिन्यू तीन तीन दिन तक आपको उसे लेक्सिन पाउडर या फिर कोई भी एंटीबायोटिक चलाना ही है। हो सके तो आप तीन दिन लगातार चौबीस घंटे के पानी में भी दे सकते हो, उसके बाद फिर मल्टीविटामिन दे सकते हो, या फिर तीन दिन तक सुबह के पानी में लेक्सिन पाउडर और शाम के पानी में मल्टीविटामिन ये आपको देना है। उससे वो पूरी तरह से तंदुरुस्त रहेंगे और उनकी रोग प्रतिकार शक्ति बनी रहेगी। तीन दिन के बाद आप उन्हें सादा नॉर्मल वाटर दे सकते हो। हो सके तो देसी चीज़ों को सात दिन बाद लासोटा वैक्सीन यानी फर्स्ट जो वैक्सीन होता है वो कीजिए, नहीं किया तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर आप लासोटा वैक्सीन करते हो तो उन पे बीमारी का जो खतरा है वो पूरी तरह से दूर हो जाता है दोस्तों। इस तरह से आप देसी बर्ड्स की इजीली ब्रूडिंग कर सकते हो। यानी ब्रूडिंग में आपको ध्यान देना है कि नीचे का जो लीटर है जहाँ पे चूज़ों को रखा है वो पूरी तरह से सूखा होना चाहिए, टेम्परेचर सही होना चाहिए, पीने के लिए पानी, उसमें मेडिसिन और खाने के लिए दाना प्रॉपरली होना चाहिए। और दूसरी बात, आप उन्हें जहाँ पे रख रहे हो वहाँ पे प्रॉपरली वेंटिलेशन सही होना चाहिए। टेम्परेचर के साथ साथ बाहर की हवा खेलती रहनी चाहिए। अगर आप उसे पैक जगह में रख दोगे, पूरी तरह से पैक खोली में या फिर बॉक्स में, तो भी दोस्तों चूज़ों में बीमारी आने का खतरा बन जाता है। इस तरह से आप चूज़ों की ब्रूडिंग कर सकते हो। अगर आपके यहाँ पे पूरा पोल्ट्री शेड के अंदर ब्रूडिंग कर रहे हो या फिर आपका कोई बड़ा रूम है तो वहाँ पे आप ऐसी ओपन ब्रूडिंग कर सकते हो, या फिर आप ऐसे कोई जाली नुमा पिंजरे के अंदर भी ब्रूडिंग कर सकते हो दोस्तों, जिस कारण बिल्ली वगैरह से हम छोटे चूज़ों को बचा सके। आपको भी अगर ऑटोमेटिक ब्रूडिंग करना है तो आप हमसे भी कंट्रोलर परचेस कर सकते हो दोस्तों। हम कंट्रोलर के साथ वायरिंग वगैरह, होल्डर वगैरह, क्योंकि जी हाँ दोस्तों, ये एंकर कंपनी के होल्डर है, ये जल्दी ख़राब नहीं होती है। सब ब्रांडेड चीज़ के साथ आपको ये पूरा कंप्लीट सेट मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, वायरिंग किया हुआ अगर आपको चाहिए तो हम ऑल इंडिया होम डिलीवरी करवा देंगे। मात्र पंद्रह सौ रुपये में ऑल इंडिया होम डिलीवरी हो जाता है। अगर आपको चाहिए तो आप सुबह ग्यारह बजे से लेकर शाम को छः बजे तक हमें कभी भी कॉल कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में हमारी नंबर दी हुई है। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। साथ ही अगर आपका किसी तरह का कोई सवाल हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, हम आपके कमेंट का जवाब ज़रूर देंगे। ये जो कंट्रोलर है इसे परचेस करने के लिए आप हमें भी कॉल कर सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से डायरेक्टली भी परचेस कर सकते हो। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।